असलाम अलेकुं दोस्ता मैं हूँ अमान अन्जीव और आप देख रहे हैं फॉरंटस की एक और वीडियो बहुत जबादस्त एक और गन आई है हमरे पास इसको खोलते हैं देखते हैं कि यह कैसी एर गन है वॉलकान टू एजी टी एर गन टेकनलोजी की यह जी वॉलकान टू इसको खोलते हैं जल्दी से यह निकल आया जी बैग एर गन का बैग इसके अंदर एर गन होगी यह बहुत ही खुबसूरत बैग भी इसके साथ ही आता है साफ्ट और प्रीमियम कॉलिटी का यह बैग है पोकेट है पोकेट में सुच नहीं है निकाल दें जी एर गन को वाओ ब्रेंडड गन को खोलना एक अलग ही मज़ा है उसका एक अलग ही नशा है क्या खुल सोती है यह मैं दिखाता हम आपको इसके साथ जी यह है इसे पहले एक अंब्रक्सम में कर चुका हूं उरागन की यूरागन या उरागन जो भी कहें वो भी इसी कंपनी की है डब्बा है जी इसके अंदर क्या है इस दब्बे में क्या क्या चीज़ें वह मैं आपको दिखा दूं एक जी पैन टाइप जी अच्छा जी एक है जी कीचेन एजी टी लिखा हुआ है अच्छा जी और किया है इसके साथ सामान यह है जी कोई फिलिंग डब्टर टाइप है यह इसके फिलिंग ट्रॉब है दो मैगजीन है और उरा गन और इसको वाल गन को ट्रो को एक ही तराक के मैगजीन है मैगजीन वही है सेम और यह क्या चीज़ है यह हो सकता है यह डी गैस करने के लिए पीछे से यह चीज़ है इसको देखते हैं वाव हु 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 हाँ ब्रेंड गन की अपनी ही खुश्बूं होती है क्या कालिटी है जी माशाओलां बहुत खुल्सूरा इसका स्टॉक है वॉलकान टू एज़ीटी टेकनलोजी मेडन चक रिपपलेग चक रिपपलेग की यह बनी हुई है जी पॉइंट टूटू में है मैक्स प्रेशर दोसुपचास बार आप इसको बास रखते हैं इसका जो लीवर है जी वह लैफ्ट पर है इसको मेरे खाल में आप चेंज भी का सकते हैं मैं शोर नहीं हूँ लेकिन यहां पर भी चार्स क्री होने तार भी तो यह हो जाएगा उमीद काफी है जी वहो वाव लोड लेंग जी बहुत ही खाली है वेलकृट इसको लोड करना तो बाएं हाथ का खेल है जी बहुत ही खुबसूरत यह गहने और पीछे जी हैमर का जो यह स्कूरू वे बाहर निकला हुआ है बैट पैड है रप्राइजड और यह एजास्टेबाल है उपार नीचे दाइब में आप इसको एजास्ट का सकते हैं टेल का स बाएं से महम की वीवार रेल दी के यह मैं करीब से दिखा दो बहुत ही खुबसूरत यह एर गैन है दी ला जवाब इसकी खुबसूरती है कमाल खुबसूरती है इसका कलर अपना ही कलर है का अलग ही शेयर है इसकी कि वाउ क्या खुबसूरती से बनाया गया है इसकी पहला जो की गयी है बहुत खुबसूरत तरीके से की गयी है जिए वोलकंट टू एड्जास्टेबर इसका बट पैड है उपा नीचे दाय में एड्जास का सकते हैं पीछे हैमर की टेंशन को कम ज़्यादा का सकते हैं यह स्क्रियूद दिया गया है इस तरफ से मैं दिखा दूँ आपको तो एजी टी एजी एन टेकनलोजी लिवर बहुत खूबसरात मजबूत लिवर है वेलगो वेलगो तो आउट्टी करके तो क्या ही बात है और यह दीगी है मैंटमल सेफ्टी हाफ श्राउड इसकी बैरल है आगे यह मोटा सा श्राउड दिया गया है पीछे वैसे भी कवार है बैरल इसकी 20 इंच की पैराल में इसकी और आगे जी यह दिया गया है यू एन एफ आफ एंच यू एन एफ त्रेड इसकी आगे आप अपना सेप्रेसर वगेरा मोटिरेटर लगा सकते हैं यहां से आप फिलिंग करेंगे और आगे दी गई है जी प्रेशर गेज और नीचे यह बेहतरीन रेल सिस्टम दिया गया है यहां पर आप बाइबॉड लगाएं यह जी बेहतरीन किसम की रेले अंदर की स्टाक के अंदर ही यह दी गई है यह जी इसकी बुक है इंस्ट्रक्शन बुक इसके लावा यह दो और रेंग है इसके यह जी फिलिंग बुला सिस्टम है इसका इस तरह के दो मैगजीन है यही उरोगन में भी आते हैं मैगजीन हो यही सारा सिस्टम उरोगन में भी होता है यह कोई पैन है कीचेंड और यह मेरे खाल में जी कास करने का है बहुत खुमस्राद जी यह एरोगन है सीजी की सीजी की अपनी बैरल लगी हुई है इसमें कोर्ड हैमर फोर्जड बैरल 20 इंज की 500 mm की बैरल है इसमें तो एकुरेसिद इसकी log यह जी 3,70,000 पर प्राइसेज की अब हमसे खरी सकते हैं नीचे नमबर में दे दूँगा इसके लावा और भी अगर आप कोई ब्रेंडड एर गान लेना चाहें तो वो भी दस्तियाब है इंपक्ट M3 वो भी दस्तियाब है FX Crown और FX की Wildcat Mk2 वो भी दस्तियाब है वोटस्टाग में वो भी आप हमसे खरी सकते हैं नीचे नमबर आगे आओगा उस पर आप काल करें वार्सप करें शाजी का नमबर है और मेरा नमबर है तो आप अपने पसंद की अपने चोईस की जो भी एर गान लेना चाहें तो आपको इन्शाला आपके दर्वाजे तक वो पहुंच जाएगी यह थी जाग योड़े पसंद आए तो लाइक कीजिए कैमेन कीजिए दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर दीजिए पाप अंदी जी पंजाब वाई लाइफ ने लगाई है कि इसके साथ आप शिकार नहीं कर सकते हैं चलें हमें अपने कानून का इहतराम करना चाहिए इसलिए दो साल हो गए हम एर गन से शिकार नहीं कर रहे हैं तो टार्गे शूटिंग हम कर सकते हैं इसके साथ इसको रख सकते हैं ला सकते हैं ले जा सकते हैं सेल पचेस भी कर सकते हैं इस पर कोई पाबंदी नहीं है तो इंशालला ये पबंदी भी उठ जाएगी आप भी दोय करें हम भी कोशिश कर रहे हैं इंशालला कि एर गन के साथ शिकार से पबंदी उठ जाए बहुत सरी और भी चीज़े हैं जो वाइल लैफ की तबहाई का सबब बन रही है उस पे तबहाई लैफ को और अपनी कारकरदेगी को बेहतर बनाना चाहिए नेटिंग से तबहाई ज्यादा होती है जी और बहुत सरे तरीके हैं जिससे वाइल लैफ की तबहाई हो रही है ना कि सिर्फ एर गन से हाँ एर गन के साथ जो बेग एलिमेट से ज्यादा शिकार करते हैं और बेडिंग से जामें जो शिकार करते हैं उनको तो जरूर पकड़ना चाहिए ऐसे अनासर हर फिल्ड में होते हैं जो दूसरों के लिए मुसीबत बनते हैं तुझे अपना क्यार रखिए और हमारे लिए भी दौा कीजिए मिलते हैं एक और वीडियो के साथ बोजल्द अलाफेज पाक्सान जिन्दावाद